तो हेलो दोस्तों, कैसे हूँ? मैं हूँ राजवीर सागर और आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल ARV Brothers। तो भाई आज मैं आपको बताऊंगा BS6 बाइक जब हम शोरूम से लेने जाते हैं या BS6 स्कूटी, तो उसके अंदर हमारे को शोरूम वाले बोलते हैं कि भैया मेरी अब ये जो आप गाड़ी लेके जा रहे हो उसमें आपको दो लीटर पेट्रोल मिनिमम रखना है, दो लीटर भी रखना है, ढाई लीटर भी, मतलब कुछ इस गाड़ी में अलग अलग होता है, मिनिमम दो लीटर रखना है। तो भाई ऐसा क्यों है? क्योंकि पहले क्या होता था, हम नॉर्मली पचास का पेट्रोल या सौ का पेट्रोल डलवा के अपनी काम चला लेते थे, ठीक है। बट अब ऐसा क्यों है कि भाई दो लीटर पेट्रोल, ढाई लीटर पेट्रोल रखना पड़ रहा है गाड़ी के अंदर। और सबसे बड़ी बात है कि अगर दो लीटर पेट्रोल से कम गाड़ी में रख लेते हैं बाई चांस, तो आपकी गाड़ी में परेशानी क्या आएगी, कितने तक का नुकसान आपकी गाड़ी में हो सकता है और क्या चीज़ आपकी गाड़ी में खराब हो सकती है, कंपनी में जाके आप कैसे मैनेज उस चीज़ को करोगे, हर एक चीज़ मैं आपको इस वीडियो में क्लियर कर दूंगा। और एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ, मेरा काम है बाइक से रिलेटेड काम है भाई, मेरा पूरा दिन हमारा वर्कशॉप में जाता है। ये मेरी वर्कशॉप है पीछे जो देख रहे हो, पूरा दिन नई गाड़ियां भी करते हैं, कोई बहुत सारे कस्टमर पर नए नए आते हैं जो नई नई गाड़ी लाते हैं शोरूम से और जिनकी गाड़ी में दिक्कत आती है पर परेशान हो जाते हैं, कंपनी से नहीं हो पाते नहीं, तो हम उसकी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करते हैं और उसके बाद मैं उसकी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करके और वो प्रॉब्लम दिखा के Instagram पे स्टोरी में डाल देता हूँ। मतलब Instagram पे अपने पूरे दिन की जानकारी मैं डालता रहता हूँ, Instagram पे बहुत सारी नॉलेज मैं देता रहता हूँ स्टोरी के माध्यम से, और काफ़ी सारी वीडियो मैंने डाली है। आज भी एक वीडियो पल्सर आई थी, पल्सर एक सौ पचासी सीसी की चार हज़ार किलोमीटर चली हुई BS6 गाड़ी, उसमें एक प्रॉब्लम आ रही थी, वो भी मैंने Instagram पे डाली है और स्टोरी बना के उसकी अपलोड भी की है। तो सोच क्या रहे हो, Instagram पे जाओ, नीचे कमेंट बॉक्स में एक लिंक मिलेगा, Instagram पर क्लिक करना। Instagram, अगर आप Instagram नहीं चलाते तो Instagram डाउनलोड करो, उसमें आईडी बनाओ, फेसबुक की तरह बहुत सिंपल है, बहुत सारी नॉलेज वहाँ मिलेगी आपको Instagram पे स्टोरी के माध्यम से। तो भाई सबसे पहले तो हम चीज़ों को समझते हैं। देखो मान के चलो आपके पास एक बाइक है, वो है पुरानी 2014 या 2015 या 2016 मॉडल, ओके। आपने उसके अंदर डलवाया पचास रुपए का पेट्रोल, मान लो वो डीलक्स गाड़ी है, पैशन प्रो मान लेते हैं, छोड़ो पल्सर मान लेते हैं, और बोलो पल्सर गाड़ी आपके पास है, आपने पचास से सौ रुपए का पेट्रोल उसमें डलवाया, सौ रुपए में आपकी गाड़ी में पेट्रोल आ गया, एक तरह से एक लीटर पेट्रोल आपने आ गया, आपने गाड़ी चलाई, खैचम खैच मस्त चली, एकदम मक्खन मजा आ गया आप चला के, और आधा लीटर पेट्रोल जब रह गया फिर आपने दोबारा डलवा लिया पचास रुपए का, ठीक है। तो ये सिलसिला चलता गया, बट वो सिलसिला अब खत्म हो गया है क्योंकि अब आपको दो से तीन लीटर पेट्रोल डलवाना पड़ेगा। तो पहले वाली जो टेक्नोलॉजी थी वो क्या थी, ये चीज़ मैं आपको सबसे पहले क्लियर करता हूँ, और अब की जो टेक्नोलॉजी वो क्या है ये भी मैं आपको क्लियर करूंगा स्टेप बाय स्टेप। धीरे धीरे हम बहुत बारीकी से जाएंगे आगे जाके, स्किप मत करना, कुछ चीज़ें आप मिस कर दोगे, धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप बेसिक से हार्ड में जाएंगे, ओके। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले पहले वाली टेक्नोलॉजी। मैं एक चीज़ दिखाता हूँ आपको, ये देखो, ये देख रहे हो, ये क्या है पता है? ये देखो, अब मैंने ये निकाला, इसके अंदर से ये मैंने निकाल लिया, अलग कर लिया, ये चीज मैंने अलग कर ली इसके अंदर से, ठीक है। ये है हमारी पेट्रोल टी है, ध्यान से समझना, मैं बहुत ही बारीकी से हर एक चीज के बारे में जानकारी दूंगा, वीडियो के अंदर हर एक चीज मिलेगी आपको, ठीक है, जो आप समझ रहे हो। ये पेट्रोल टी हमारी, जो हमारी बी एस फोर या बी एस थ्री गाड़ी थी पुरानी वाली, उसके अंदर ये होती थी, ठीक है।
ये मैनुअली होती है। जब हम गाड़ी में पेट्रोल डालते हैं, चाहे वो 250 ग्राम हो, चाहे वो 500 ग्राम हो, चाहे वो 200 ग्राम हो, अगर वो इससे अटैच हो रहा है, इससे अटैच हो रहा है, तो इसमें जब भी हम इसको अंदर घुसेड़ते हैं तो ये पेट्रोल टैंक की सतह पर, पेट्रोल टैंक की सतह पर जाता था ये वाला हिस्सा, और जैसे ही पेट्रोल जाता था यहाँ पर आपकी गाड़ी में यहाँ से पेट्रोल निकल के सीधे कार्बोरेटर में जाता था, कार्बोरेटर से इंजन में जाता था। ओके, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हुआ, हमने गाड़ी का मान के चलो गाड़ी में पेट्रोल है दो लीटर, तो ये मैन की जाली है, ये रिजर्व की जाली है, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, ये हटा देते हैं हम, और ये हमारे पेट्रोल टी कंप्लीट है। ये इसके अंदर जाली लगी हुई है, फिल्टर है, फिल्टर टाइप का है, देख रहे हो। तो ये रिजर्व है, ये नीचे तक जिनमें जाली लगी हुई है और इसके नीचे कुछ नहीं लगा, इसके नीचे कोई पेट्रोल की सतह है ही नहीं, यहाँ तक है। अब ये जाली जो लगी हुई है, यहाँ से पेट्रोल छन के यहाँ से निकलता है रिजर्व में से। अब अगर गाड़ी आपकी मैन में लगी है तो आपकी गाड़ी के अंदर ये जो आप देख रहे हो ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट मैन का मतलब होता है इतना पेट्रोल जो है, इतना पेट्रोल मैन में रहता है। जब ये पेट्रोल दो लीटर हो गया, दो लीटर से ऊपर जाते ही आ जाता है यहाँ पर, तो ये यहाँ पे मैन लग जाता है, ये इसका मतलब ये हो जाता है हमारा, ये ये हो जाता है, ठीक है। यहाँ पेट्रोल है, इतना पेट्रोल है गाड़ी के अंदर, इतनी सतह है पेट्रोल के अंदर, ठीक है। तो पेट्रोल यहाँ आता है, यहाँ आएगा, यहाँ आएगा, यहाँ आएगा, यहाँ आएगा। अब जैसे इसके नीचे जाएगा तो ये क्या होगा, मैन में ये जो मैन लगा हुआ है यहाँ पर मैन में पेट्रोल नहीं निकलेगा, क्योंकि ये इसके पॉइंट से नीचे हो गया है, ठीक है। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, रिजर्व लगा लेंगे। ये हमने रिजर्व लगा लिया है, तो क्या होगा, ये नीचे वाला जो पॉइंट है, यानी कि ये वाला जो पॉइंट है ओपन हो जाएगा और ये वाला पॉइंट क्लोज हो जाएगा। तो यहाँ क्या करेगा, ये पेट्रोल जो यहाँ हमारा आ गया था तो उसके नीचे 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 खत्म हो जाएगा। अब उसके बाद ये जो सतह है हमारी, ये वाली सतह है, यहाँ पर आ जाएगा पेट्रोल, ठीक है। अब हम जाएंगे पेट्रोल पंप, हमने सौ रुपये का पेट्रोल डलवा लिया, पेट्रोल यहाँ पर आ गया, यहाँ नहीं आया, यहाँ आ गया, फिर ये नीचे आ गया, नहीं रिजर्व में ही गाड़ी लगी हुई है, ठीक है। ये तो हो गया। अब ये मैनुअली था, ठीक है। अब जो गाड़ी आ रही है BS6 की जो गाड़ी आ रही है, या फिर एफ आई गाड़ी कह लो आप, फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम, उसकी पेट्रोल टंकी के अंदर ये नहीं है, ये जो सिस्टम है नहीं है। पेट्रोल ऑन या ऑफ इससे कर लेते थे पहले हम, पेट्रोल चोरी होने का भी डर था, तो वो सब अब खत्म हो चुका है, बिल्कुल परफेक्ट है, एकदम सब कुछ ठीक है। ये जो है हटा दिया गया है। अब क्या लगाया गया है, क्या है सिस्टम, मैं आपको बताता हूं, थोड़ा ध्यान से समझना। अब ये लगाया गया है, ठीक है। ये एक एग्जाम्पल के तौर पे किसी भी दूसरी बाइक का एक एफजेड गाड़ी का फ्यूल पंप है, ये सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पर समझाऊंगा। ऐसा ही फ्यूल पंप हर गाड़ी में आपको मिलेगा, चाहे वो हीरो की स्प्लेंडर हो, चाहे वो यूनिकॉर्न हो, चाहे वो साइन हो, चाहे वो पैशन प्रो हो, चाहे वो पल्सर हो, चाहे वो होंडा की एक्टिवा हो, चाहे वो BS6 की जुपिटर हो, चाहे वो एविएटर हो, चाहे वो एंटॉर्क हो, ओके, हर गाड़ी में ये मिलेगा फ्यूल पंप। इसको बोलते हैं फ्यूल पंप। इसका मैकेनिज्म समझाता हूं मैं आपको। सबसे पहले जो हमारी BS6 की गाड़ी जो अब निकली है, जब उसकी चाबी हम ऑन करेंगे तो ये पेट्रोल में डूबा होता है, ठीक है, ध्यान से समझना, पेट्रोल में डूबा होता है। अब मान के चलो पेट्रोल हमने डलवाया BS6 गाड़ी में एक लीटर पेट्रोल, ठीक है, एक लीटर पेट्रोल ये हमारा टंकी के अंदर ऐसे चले गया इतने हिस्से पे। अब एक लीटर पेट्रोल में डलवाया, एक लीटर पेट्रोल यहां तक आ रहा है, ठीक है, वो इसको पूरा डुबा नहीं पा रहा, ठीक है। अब एक लीटर पेट्रोल जब यहां तक आ रहा है और इसका जो सरफेस है वो ये है यहाँ पर, ये वाला मान लो एक तरह से, अब यहाँ पर इसका सरफेस है इसको सक्शन करने का पेट्रोल को, और यहाँ तक पेट्रोल आ रहा है, तो एक लीटर में क्या होगा, प्रॉपर मेट्रो मतलब ये जो प्रॉपर जो मोटर है ये चल नहीं पाएगी, पेट्रोल को सक्शन नहीं कर पाएगी और यहाँ से फेंक नहीं पाएगी, ठीक है। अब आपने डलवाया दो लीटर पेट्रोल, पेट्रोल आ गया यहाँ पर, ठीक है, ध्यान से समझना। मिनिमम दो लीटर पेट्रोल में क्या होता है, आपकी गाड़ी की जो फ्यूल पंप की मोटर है वो पेट्रोल में डिप रहती है, यानी डूबी रहती है, ठीक है। मिनिमम दो लीटर पेट्रोल में पेट्रोल में पूरा डूबी रहती है, जिसकी वजह से जब हम गाड़ी की चाबी ऑन करते हैं तो उस टाइम जैसे ही हमने गाड़ी की चाबी ऑन करी, हमारी गाड़ी की बैटरी एकदम ठीक होनी चाहिए BS6 में, नहीं तो गाड़ी की फ्यूल पंप की मोटर काम नहीं करेगी, गाड़ी स्टार्ट होगी ही नहीं। अगर होती है तो बहुत परेशान करेगी, हो सकता है मोटर फूक जाए, ठीक है, इशू भी होता है, इशू खराब हो जाए। तो ये क्या होता है, जब हमारी गाड़ी में दो लीटर पेट्रोल से ऊपर होता है तो इसकी, इसकी जो पेट्रोल की, ये पेट्रोल की सतह है यहाँ उतनी होती है, और ये हमारा पूरा डूबा हुआ है फ्यूल पंप, ठीक है। जैसे ही हमने गाड़ी की चाबी ऑन करी तो पेट्रोल की अंदर जो एक ये मोटर लगी है ये पेट्रोल को सक्स कर लेगी, खींच लेगी अंदर की तरफ, और जैसे ही खींचेगी उसके बाद इस वाली सतह से बाहर निकाल देगी। जैसा कि अभी कुछ दिन पहले एक वीडियो में मैंने बताया था, जैसे ही हम चाबी ऑन करते हैं तो ये फ्यूल पंप क्या करता है, पेट्रोल को निकाल कर सीधे इंजेक्टर की पाइपलाइन में डाल देता है और उस पाइपलाइन को कर देता है पूरा फुल, ठीक है। इसका काम यही है। जब हम सेल्फ मारते हैं वो पाइपलाइन का पेट्रोल इंजेक्टर से हेड में जाता है, ये क्या करता है फिर दोबारा ये उसकी इंजेक्टर की लाइन में डाल देता है। ये इसका होता है काम, ठीक है। अब जैसे ही चाबी उठा के सेल्फ मारते हैं हम, तो ECU electronic control unit जो होता है वो सिग्नल देता है इंजेक्टर को, फ्यूल इंजेक्टर को। फ्यूल इंजेक्टर का जो मैग्नेटिक वाल्व होता है वो बंद होता है, गेट वाल्व टाइप का वो होता है, वो मैनुअल नहीं होता, मैग्नेटिक होता है। गेट वाल्व जो खुलता है उसका ऑटोमेटिक ECU के सिग्नल से, और उसके बाद जो इसने पेट्रोल दिया है इंजेक्टर की लाइन को, वो पेट्रोल खुल के सीधा सीधे इंजेक्टर के द्वारा हेड में चले जाता है और गाड़ी स्टार्ट हो जाती है। ये होता है प्रोसेस। अब बाई चांस आपने अपनी गाड़ी के अंदर पेट्रोल डलवा रखा है दो लीटर से कम और गाड़ी कैसे तैसे करके चल रही है, मिसिंग कर रही है, झटके मार रही है, तो हो क्या रहा है वहां पर, मान लो गाड़ी रोड पर चल रही है, आपने तीन लीटर पेट्रोल डलवाया गाड़ी के अंदर, एक बात कह रहा हूं, ठीक है, कंपनी ने कर रखा है रिकमेंड आपको दो लीटर, ये, ये क्या बोलते हैं इसका, चार लीटर पेट्रोल, ठीक है, कंपनी ने तीन लीटर कर दिया, चलो कंपनी ने तीन लीटर पेट्रोल आपको रिकमेंड कर रखा है कंपनी ने, और आपने तीन लीटर में डलवा लिया, गाड़ी रोड पर चला रहे हो आप, पचास किलोमीटर चल गई गाड़ी, गाड़ी के अंदर हो गया पेट्रोल दो लीटर। अब गाड़ी बंद नहीं हो रही, गाड़ी मिसिंग कर रही है, झटके मार रही है, आप चलाए जा रहे हो, चलाए जा रहे हो, चलाए जा रहे हो, पेट्रोल नहीं डलवा रहे, तो होगा क्या, जब आपकी गाड़ी की जो मोटर है अंदर की है वो फ्यूल को सक्स करेगी, खींच रही होगी, तो जैसी उसकी अटैचमेंट में अगर फ्यूल आ रहा होगा तो वो खींच रही होगी, हवा आ रही होगी तो वो सूख रही होगी, ठीक है। आपको पता है अगर आपके घर के अंदर कोई पानी की मोटर है, पानी की मोटर सूखी चलाओगे तो उसके अंदर जो एक मोटर होती है वो हीट करेगी, हीट होके फूकने के डर होते हैं और फूकने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इस फ्यूल पंप के अंदर इतना बड़ा जो हवा बना रखा है ऐसा कुछ भी नहीं है, इसके अंदर एक सिंपल एक मोटर लगती है। मैं मोटर दिखाता हूं, एक मिनट रुको, मैं दिखा देता हूं, मैं पहले भी दिखा चुका हूं।
ये देखो ये रही मोटर, ये थोड़ी गंदी है, मैं दिखा देता हूँ। ये है हमारी मोटर, ये फ्यूल पंप की मोटर है, ठीक है, छोटी सी मोटर तो ज़्यादा नहीं। अब इस मोटर के अंदर क्या होता है, ये देखो ये रहा, ये पेट्रोल में डूबा होता है और जैसे ही हम चाबी ऑन करते हैं तो ये प्लस माइनस के बाहर देख रहे हो, इनके द्वारा 12 वोल्ट का इसमें करंट जाता है। उसके बाद हमारी गाड़ी के अंदर से ये पेट्रोल को चूस लेती है और उसके बाद यहाँ से निकाल के फेंक देती है, यहाँ से फेंक दे, एक तरह से कुछ भी कह सकते हो, ठीक है। इसका काम होता है इनपुट आउटपुट का, ठीक है, निकाल, खींचना और फेंकना, खींचना और फेंकना, जैसे कि नॉर्मली हर मोटर का करता होता है काम। हमारे घर में जो पानी की मोटर लगी होती है, टैंक का जो पानी निकालती है और सीधे ऊपर वाले टैंक में डाल देती है। अगर बाई चांस मान के चलो नीचे टैंक में पानी ही नहीं है और हमने गाड़ी की मोटर ऑन कर रही, मतलब ये पानी की मोटर ऑन कर रखी है, तो वो ऑटोमेटिक पानी को नहीं खींच पाएगी, पर वो चल रही होगी। और काफ़ी सारे लोगों की मम्मियों ने भी बोला होगा, अरे बेटा मोटर सूखी चल रही है, फूकेगा क्या, खराब करेगा क्या। तो भाई ये तो हर किसी को पता है फ्यूल पंप की मोटर क्या काम करती है। बस ये होता है कि लोगों ने हवा बना दिया B S six, B S six, B S six, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। आप बिल्कुल टेंशन फ्री होकर अपनी गाड़ी चलाओ, बस कोशिश करो कि आपकी गाड़ी फ्यूल पंप के जो है, आपकी गाड़ी का फ्यूल लेवल जो है पूरा रहे। वो वाला तो बिल्कुल खत्म ही हो गया, पचास रुपये पेट्रोल डाल दो, सौ रुपये पेट्रोल डाल दो, नहीं, आपको ध्यान रखना है, आपको अपनी गाड़ी के फ्यूल पंप की मोटर को ऊपर रखना है। और जितनी भी गाड़ियां आई हैं हिंदुस्तान के अंदर, उन सभी गाड़ियों में ढाई लीटर से ऊपर पेट्रोल आप रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर आपके पास स्कूटी गाड़ी है तो आप दो लीटर से ऊपर रख सकते हो। अगर आपके पास नॉर्मल बाइक है जिसकी टंकी अठारह लीटर, सोलह लीटर, सत्रह लीटर या बारह लीटर की है, उसमें आप तीन लीटर पेट्रोल रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बट एक चीज़ आपको बहुत ज़्यादा ध्यान में रखनी है, अगर आपको लंबे रूट पे जाना है तो अपनी गाड़ी का पेट्रोल पंप को, अगर आपको लगता है जैसे मतलब मेरी गाड़ी रोड डेली पचास सौ सौ दो सौ किलोमीटर चलती है, तो आपको अपनी गाड़ी की टंकी को फुल रखना है। बाई चांस इसका रीज़न बता रहा हूँ मैं, मान लो आपको गाड़ी में से कोई इमरजेंसी में निकलना पड़ा, अब आपने तीन लीटर पेट्रोल गाड़ी में डलवा रखा है, अब एक लीटर पेट्रोल के बाद दो लीटर का तो खत्म ही हो गया, तो एक तरह से आपने वो तीन लीटर नहीं डलवा रखा, एक लीटर डलवा रखा है। टैंक अगर आपकी गाड़ी का बारह लीटर का है तो दिमाग में यही डाल लेना कि मेरी गाड़ी का टैंक बारह लीटर का नहीं है, मेरी गाड़ी का लीटर का टैंक जो है वो दस लीटर का है, क्योंकि दो लीटर पेट्रोल तो हमेशा रहेगा, उससे ख़त्म नहीं कर सकते आप। और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात जो बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछी है, मतलब हद से ज़्यादा लोगों ने मेरे से वो कमेंट करके पूछा है, बहुत सारे लोगों ने। भाई देखो पहले बता देता हूँ मैं, अगर आपके पास नॉर्मल गाड़ी है, 200 सीसी की है, 180 सीसी की है, 150 सीसी की है, 125 की है, मतलब 200 से नीचे की सीसी की गाड़ी है, चाहे वो स्कूटी हो, चाहे वो जुपिटर हो, चाहे वो माएस्ट्रो हो, एंटॉर्क हो, या फिर पल्सर 220 हो, स्प्लेंडर हो, पैशन प्रो हो, पी एस सिक्स हो, सभी गाड़ियों में नॉर्मल पेट्रोल डलवाना, स्पीड एक्स्ट्रा पावर प्रीमियम की जरूरत नहीं पड़ती, बिल्कुल भी नहीं पड़ती पेट्रोल एक्स्ट्रा पावर प्रीमियम की, सिर्फ स्पीड की बिल्कुल नहीं पड़ती जरूरत, सिर्फ नॉर्मल पेट्रोल डलवाना है। अगर आपके पास 300 सीसी से ऊपर की गाड़ी है या 300 के आसपास की गाड़ी है तो आप एक्स्ट्रा पावर स्पीड वगैरह डलवा सकते हो। इनमें क्या होता है, एडिटिव एक्सटर्नल प्रोडक्ट डले होते हैं, जिसकी वजह से हमारी गाड़ी के अंदर ब्लास्ट अच्छा होता है और पावर अच्छी निकलती है, बट उससे एवरेज बहुत कम हो जाती है। पर आपको ऐसा नहीं करना है, ठीक है, आपको कोशिश करना है नॉर्मल पेट्रोल डलवाने के लिए। नॉर्मल सबसे बेस्ट पेट्रोल होता है। अगर मैं अपनी पर्सनली अगर मैं अपनी बात करूँ तो भाई मैं भी पर अपनी खुद की गाड़ी है भी, मेरी हिमालय BS6 थी, मैंने सेल आउट कर दी, उसके अंदर भी मैं नॉर्मल पेट्रोल डलवाता था, कोई दिक्कत नहीं आती थी। तो भाई जितनी भी बाइकें होती हैं इनसे मैं बता देता हूँ। और हाँ एक चीज़ और, मान लो आपने एक बाइक खरीदी है नई, ठीक है, अब उस बाइक के अंदर आप जब चाबी ऑन कर रहे हो, गाड़ी में सेल्फ मार रहे हो और स्टार्ट नहीं हो रही, सेल्फ मार के स्टार्ट करके रेस दे रहे हो तब स्टार्ट हो रही, तो इसका मतलब उसमें दिक्कत है। कंपनी में ले जाकर चेक कराओ भाई मेरी गाड़ी में दिक्कत आ रही है। BS6 गाड़ी के अंदर चाहे वो कितनी भी सर्दी हो, चाहे वो कितनी गर्मी हो, चाबी जब ऑन करते हैं तो बटन दबाने पर सेल्फ काम करना चाहिए, ऑटोमेटिक उसमें चौक होते हैं ज़्यादातर BS6 के अंदर। और अगर उसके अलावा बात की जाए तो, तो जितनी भी BS6 गाड़ी अभी लॉन्च हो रही है धीरे धीरे, उनके अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम आ रही है, बहुत सारी अनलिमिटेड प्रॉब्लम आ रही है। मेरी वर्कशॉप पर भाई आई हैं गाड़ियाँ बहुत सारी जिनके अंदर दिक्कतें आई हैं, मैंने खुद फेस करी है। तो भाई मैं तो यही मानूंगा जो अभी न्यू न्यू जो लॉन्च हो रही है ना गाड़ियाँ, कंपनियाँ जो निकाल निकाल के दे रही हैं, कंप्लेंट तो बहुत आ रही है, पर भाई करने वाले बहुत कम लोग हैं यार। तो यार रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आप किसी कंपनी में काम, काम करते हो ना भाई, एक कंपनी के ऊपर एक वीडियो बनाऊंगा, अगर आप बोलना बनानी नहीं बनानी, कंपनी के अंदर क्या क्या ऐसी कमियां होती है जिसकी वजह से कंपनी इतनी पीछे है सर्विस के मामले में, ठीक है। बहुत एक बहुत अच्छी वीडियो बनाऊंगा, अगर आप बोलोगे तो कमेंट कर दो ना, Instagram पर मुझे फॉलो कर लेना, पूरे दिन की जानकारी, पूरे दिन में जो करता हूँ, वो जो फॉल्ट करता हूँ, जो मेरे से गाड़ी आती है, जहाँ जहाँ से मेरे पास बाइक आती है, मैं सबके बारे में अपने इंस्टा पे स्टोरी में डाल के अपडेट देता हूँ पूरे दिन की। आप जाके फॉलो कर सकते हो, नीचे कमेंट बॉक्स में मेरा आपको लिंक मिल जाएगा Instagram का। मेरी वर्कशॉप का एड्रेस डिस्क्रिप्शन में है, फोन नंबर 12 बजे से लेकर 5 के बीच में जब मर्जी कॉल कर सकते हो। अगर आपको लगता है मंगलवार को कॉल करो तो नंबर भी जाए, नंबर बन जाएगा, मंगलवार को मेरी वर्कशॉप क्लोज रहती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, love you all, good night. साढ़े बारह बज चुके हैं और ज़्यादा ही हो रहे होंगे, मुझे तो पता भी नहीं है। बैकग्राउंड देख के एकदम शांति नजर आ रही होगी, ये शांति हमेशा नहीं रहती है, बहुत शोर शराबा रहता है। अगले दिन आके देख लेना खुद आके। मिलते हैं, love you, good night, bye bye, take care.